नमस्कार, मैं हूँ आपका दोस्त Vijay Vidrohi। आप मुझसे जुड़ चुके हैं, इसके लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया और सात आठ मिनट में आपसे जुड़े रहने की कोशिश करूँगा। तो हरियाणा विधानसभा चुनाव के नतीजे को हर कोई अपने अपने तरीके से decode करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन मैं, मेरा नज़रिया बिल्कुल अलग है। कुल मिलाकर मेरा नज़रिया चुनाव आयोग की वेबसाइट पर आधारित है। चुनाव आयोग ने जो लेटेस्ट आंकड़े जारी किए हैं उसके आधार पर मैंने विश्लेषण किया है। ये कोई जाट वर्सेस गैर जाट वाला मामला नहीं लगता। ये नायब सिंह सैनी के समर्थन में जनादेश भी नहीं लगता। अगर ऐसा लगता, ऐसा होता तो 11 में से 9 मंत्री चुनाव नहीं हारते। कुल मिलाकर चुनाव आयोग की वेबसाइट कहती है कि बीजेपी को 39.89 यानी करीब करीब 40 परसेंट वोट मिल रहा है, मिला है, और कांग्रेस को 39.08 यानी दोनों के बीच में 0.8 परसेंट का फर्क है, तो बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है। सीटें करीब 9 सीटों का फर्क है। बीजेपी के को कांग्रेस के मुकाबले 9 सीटें ज़्यादा मिली हैं, लेकिन 9 सीटें ज़्यादा क्यों मिली हैं? शैलजा की नाराजगी के कर, कारण, भूपेंद्र हुड्डा का जाटवाद के कारण, या फिर अति आत्मविश्वास ले डूबा। मैं तो यही कहूँगा कि अरविंद केजरीवाल का एक शब्द गौर करने लायक है कि हर चुनाव कठिन होता है, हर बार हर चुनाव में हर सीट कठिन होती है, लड़ाइयाँ काम नहीं आती हैं, लड़ाइयों से पार्टी डूबती है और हर चुनाव में, में अतिरिक्त मेहनत करनी पड़ती है। तो अति आत्मविश्वास कैसे ले डूबा कांग्रेस को हरियाणा में, और चुनाव आयोग की वेबसाइट क्या कहती है? कुल मिलाकर देखिए, बीजेपी की 48 सीटें आई हैं, कांग्रेस की 37 सीटें आई हैं। तीन निर्दलीय हैं जो जीत कर आए हैं और तीनों बीजेपी खेमे के बताए जा रहे हैं और दो आईएनएलडी के बताए जा रहे हैं। अब इसमें चुनाव आयोग की वेबसाइट कहती है कि 10 ऐसे कांग्रेस के बागी या निर्दलीय थे जिन्होंने कांग्रेस का खेल बिगाड़ दिया, यानी 10 ऐसे बागी थे जिनमें से एक का तो चुनाव, एक, एक तो शायद, एक तो चुनाव भी जीत गए और बाकी ने इतने वोट हासिल किए जितने वोटों से बीजेपी चुनाव जीती उससे ज्यादा वोट बागी के खाते में गए। अब ये 10 सीटें कौन सी हैं? कुल मिलाकर अगर ये 10 लोग चुनाव मैदान में नहीं होते तो बीजेपी 48 से घटकर 38 पर आ जाती और कांग्रेस 37 से बढ़कर 46 पर पहुँच जाती और सरकार बनाने में 47 पर पहुँच जाती, 37 से बढ़कर, और सरकार बनाने में कामयाब हो जाती। ये क्यों नहीं हो सका, इसके लिए गलती किसकी थी, इस पर आगे बात करेंगे। लेकिन 10 सीटों की बात कर लें, एक बहादुरगढ़ है, एक सोनीपत है, एक अंबाला में अनिल विज सिर्फ 7,277 वोट से जीते, जबकि बागी उम्मीदवार कांग्रेस की चित्रा सरवारा को बावन हजार पाँच सौ इक्यासी वोट मिलता है और कांग्रेस के अधिकृत उम्मीदवार को सिर्फ चौदह हजार वोट मिलता है। ऊंचा कला की सीट बृजेंद्र सिंह कांग्रेस के सिर्फ बत्तीस वोट से हारते हैं और कांग्रेस के बागी वीरेंद्र घोगरिया को इकतीस हजार चार सौ छप्पन वोट मिलता है। यही हाल पुंडरी, बरवाना, नरवाना, तिरगांव, तिगांव, बल्लभगढ़, फरीदाबाद, पानीपत ग्रामीण सीटों का है। तो ये दस सीटों ने पूरा खेल बिगाड़ दिया। कुछ लोग कह रहे हैं कुमारी शैलजा की नाराजगी के कारण हार गए। कुल मिलाकर 90 में से 17 एससी के लिए सुरक्षित सीटें हैं और यहाँ पर कांग्रेस के हाथ में 9 सीटें आई हैं, बीजेपी को 8 सीटें मिली हैं। पिछली बार के मुकाबले कांग्रेस को दलित सीटें दो ज्यादा मिली हैं। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कुमारी शैलजा की नाराजगी के बावजूद 9 सीटें कांग्रेस को मिली हैं और अगर कुमारी शैलजा इस कदर नाराज नहीं होती, थोड़ा जोर लगाती तो कम से कम तीन चार सीटें यानी बारह तेरह सीटें सत्रह में से जरूर कांग्रेस को मिल जाती। तो कांग्रेस का खाता पचास पार इस हिसाब से चला जाता अगर बागी नहीं होते और शैलजा की नाराजगी नहीं होती। अब आप कहेंगे कि हम जैसे लोग जो दूर से देख रहे थे, माहौल देख रहे थे, उसके हिसाब से अपने राजनीतिक समझ के हिसाब से चीजें बता रहे थे। ऐसे तो लोकसभा चुनाव में भी मैं देश भर में नहीं गया था, लेकिन मेरा आंकलन ठीक निकला था। मैंने कहा था कि बीजेपी को 240 प्लस माइनस 10 सीटें मिलेंगी, उतनी ही सीटें आई बीजेपी की, 240 सीटें। हरियाणा को लेकर भी हमारा आंकलन इसी हिसाब से चल रहा था। दूर बैठकर हम में से कोई अंदाज नहीं लगा सकता था कि ये जो बागी सत्रह बागी कांग्रेस के खड़े हुए हैं, इनमें से दस बागी इतने मजबूती से चुनाव लड़ेंगे कि वो कांग्रेस को हरा देंगे। हम कोई अंदाज नहीं लगा सकते थे। भूपेंद्र हुड्डा तो अंदाज लगा सकते थे, इतना टाइम का अनुभव है, तो फिर उन्होंने अंदाज क्यों नहीं लगाया और बागियों को बैठाने की कोशिश क्यों नहीं की? भूपेंद्र हुड्डा ने भी अंदाज लगा लिया था कि कुछ सीटों बागियों के कारण बिगड़ सकती हैं, लेकिन वो ऐसा लगता है कि खुद चाहते थे कि कांग्रेस 48, उनचास, 50 से ऊपर नहीं लाए। अगर ये संख्या रहेगी या फिर पैंतालीस, चौवालीस, पैंतालीस पर ही कांग्रेस सिमट जाए और सत्रह अठारह बागियों में से दो तीन बागी तो जीत ही जाएँगे जो हुड्डा के खड़े किए हुए थे और वो समर्थन दे देंगे और मुख्यमंत्री बड़ी आसानी से हुड्डा बन जाएँगे। तो ये इनका आत्मविश्वास ले डूबा। अब कांग्रेस की इस हिसाब से देखा जाए तो टिकट वितरण जैसे ही हुआ था वहीं से कांग्रेस की पतन की शुरुआत हो गई थी। अर्थमेटिकली चुनाव हारा गया।
हुड्डा ने सोचा कि धीरे धीरे टिकट जारी करो, किश्तों में जारी करो, लोगों का गुस्सा कम होगा। हुड्डा ने सोचा कि नामांकन पत्र दाखिल करने की अंतिम तारीख का अंतिम दिन में दोपहर तीन बजे से बारह घंटे पहले, चौदह घंटे पहले, आठ घंटे पहले, छह घंटे पहले टिकट से अपनी लिस्ट जारी कर दो ताकि जिनको टिकट नहीं मिला वो बागी नहीं बन पाएँगे, वो दूसरी पार्टी में जाने लायक नहीं बचेंगे, निर्दलीय चुनाव लड़ने से पहले दस बार सोचेंगे, पैसा बहुत खर्च होता है चुनाव में और फिर निर्दलीय जीतना बड़ा भारी काम है, मुश्किल काम होता है, उनमें से कुछ को बैठा लेंगे, कुछ को मनुहार करके समझा लेंगे, पुचकार लेंगे, लेकिन कांग्रेस की रण, कांग्रेस की या हुड्डा की इस रणनीति पर बीजेपी की रणनीति भरी हावी थी, जिन्होंने इन निर्दलियों पर नजर रखी, उनको पंप किया, उनका सहारा दिया। जहां जहां कांग्रेस को लगा कि ये निर्दलीय, जहां जहां बीजेपी को लगा कि कांग्रेस के निर्दलीय कांग्रेस का खेल खराब कर सकते हैं, तो उनको पुश दिया गया, सहयोग दिया गया, चाहे वो पैसे से हो, चाहे साधन सुविधाओं के हिसाब से हो, चाहे माहौल बनाने से हो। जहां कांग्रेस की जिस जाति का उम्मीदवार खड़ा हुआ था, उसी जाति के एक बागी अगर कांग्रेस का खड़ा हुआ है तो उसको ज्यादा प्रोत्साहित दिया गया, प्रोत्साहित किया गया। ये गेम से बीजेपी चुनाव जीतने में बहुत हद तक कामयाब रही, या ये गेम उनकी जीत में काम आया। अगर ऐसा नहीं होता तो नायब सिंह सैनी अगर इतने अच्छा काम कर रहे होते तो 11 में से 9 मंत्री भला चुनाव क्यों हार जाते? बीजेपी को बड़ी संख्या में अपने विधायकों के टिकट एंटी इनकम्बेंसी की काट के लिए क्यों काटने पड़ते? हालाँकि उसमें वो कामयाब हुई, उसमें उनका जो स्ट्राइक रेट, जो नए लोगों को मौका दिया, उसमें स्ट्राइक रेट उनका ठीक रहा। चलिए, शुक्रिया मेरा ये वीडियो देखने के लिए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। आप मेंबरशिप ड्राइव में जा सकते हैं और मेरी मदद की भी कोशिश कर सकते हैं। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।